शेयर बाजार में सोमवार को गिरावट का माहौल रहा और बाजार ने एक बार फिर ऊंचे स्तरों से मुनाफा वसूली दिखाई। सेंसेक्स 523 अंक गिरकर इकहत्तर हजार बहत्तर के लेवल पर बंद हुआ, जबकि निफ्टी में एक सौ छियासठ अंकों की गिरावट रही और वह 21,606 के लेवल पर क्लोज हुआ। बाजार की इस गिरावट के दौरान कुछ स्टॉक ऐसे भी रहे जिनमें 20% तक की बढ़त रही। आज के बाजार में इन स्टॉक में बायर्स हावी रहे और हो सकता है कि मंगलवार के बाजार में भी इन स्टॉक्स में बढ़त देखने को मिले। इन स्टॉक्स में trading setup ये है कि जब तक कि ये अपने लास्ट स्विंग लो को नहीं तोड़ेंगे तब तक ये स्टॉक बुलिश बने रहेंगे। आइए देखते हैं कि मंगलवार के बाजार के लिए वे कौन से स्टॉक हैं जिनमें बढ़त आ सकती है और वे निवेशकों को अच्छा खास प्रॉफिट दे सकते हैं। Fabinno life sciences. Fabinno life sciences के स्टॉक में आज बायर्स ने अच्छी दिलचस्पी दिखाई और यह स्टॉक 20% बढ़ने के बाद इकतालीस दशमलव सात छह रुपये के लेवल पर क्लोज हुआ। इस स्टॉक में अभी भी बाइंग सेंटीमेंट है और मंगलवार के बाजार में भी यह स्टॉक अच्छी बढ़त दे सकता है। भीलवाड़ा स्पिनर्स। भीलवाड़ा स्पिनर्स में सोमवार को काफी तेजी रही और इसने बढ़िया अपमूव दिखाते हुए 20% की बढ़त के साथ एक सौ इकतालीस दशमलव छह शून्य रुपये के लेवल पर क्लोज हुआ। इस स्टॉक में बायर्स हावी हैं और आगे भी इसमें बाइंग मूवमेंट जारी रह सकते हैं। ये स्टॉक अपर ट्रेंड में बना हुआ है, आगे भी अच्छी बढ़त दिखा सकता है। Orient Press Limited. Orient Press Limited के शेयरों में सोमवार को अच्छे वॉल्यूम के साथ लगातार खरीदारी देखी गई। ये स्टॉक सोमवार को 20% की बढ़त के साथ एक सौ इकतीस दशमलव सात छह रुपये के लेवल पर बंद हुआ। मंगलवार के बाजार में भी यह स्टॉक अच्छी चाल दिखा सकता है और इसके अपर ट्रेंड का फायदा निवेशकों को मिल सकता है। थक्कर्स डेवलपर्स। थक्कर्स डेवलपर्स में पिछले कुछ दिनों से बाइंग सेंटीमेंट बने हुए हैं। सोमवार के बाजार में भी इसमें 20% की तेजी रही और यह 20% बढ़कर दो सौ पैंतालीस दशमलव चार पाँच रुपये के लेवल पर क्लोज हुआ। मंगलवार के बाजार में भी इस स्टॉक में बढ़त देखने को मिल सकती है क्योंकि इस स्टॉक में सिर्फ बायर्स आ रहे हैं। अनु फार्मा। अरुण फार्मा के शेयरों में सोमवार को बहुत अच्छी तेजी रही और वह 20% बढ़ने के बाद दो सौ एक दशमलव छह शून्य रुपये के लेवल पर क्लोज हुए। मंगलवार के बाजार में भी इस स्टॉक के बुलिश सेंटीमेंट कंटिन्यू हो सकते हैं और यह फिर से बड़ी बढ़त दर्ज कर सकता है। इस स्टॉक में बायर्स हावी है।